हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने AstroFriend Santosh Santoshi के साथ। आज एक ऐसे विषय पर चर्चा जिसके बारे में जितनी चिंता माता-पिता को है उससे कहीं ज्यादा चिंता माता-पिता के ही कारण लड़कियों को है। शादी तमाम पहले भी हमने विषय लिया था, आज हम चर्चा करेंगे मनचाहे विषय पर। आपका मनचाहा विषय क्या है? मनचाहा वर की प्राप्ति। अब लड़के थोड़ा सा धैर्य रखें, कल परसों में उनके ऊपर भी हम कर देंगे शो कि कैसे मनचाही वधू मिले, वर वधू, मनचाही पत्नी। बहुत रोचक विषय है। लड़की 20-21 की होते होते मां की सबसे बड़ी चिंता योग्य वर के हाथों में अपनी कन्या को देना। पिता का मस्तिष्क भी इसी दिशा में चलता रहता है कि कैसे उसकी पुत्री के लिए एक सुयोग्य वर मिले। मेरे शब्दों पे जाएंगे तो बड़ा आनंद आएगा आपको। सुयोग्य, शुभ योग्य, तो बहुत स्वाभाविक सी बात है ये। शास्त्र भी यही कहते हैं कि जब कन्या रजस्वला हो जाए, अर्थात जब उसको मासिक धर्म का आरंभ हो, तो उसके बाद अगर भाई और पिता उसका चेहरा देखते हैं तो उनको रौरव नर्क की प्राप्ति होती है, क्योंकि वो माँ बनने के योग्य हैं। तो वो कहीं जाए और अपनी गृहस्थी को बसा के सृष्टि के संचालन में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करे, शास्त्रोक्त है। लेकिन अब कहाँ उसके साथ ही कोई विवाह कर देगा। लेकिन फिर भी योग्य अवस्था होने के बाद, सामाजिक रूप से स्थापित होने के बाद 21, 22, 23 वर्ष की अवस्था से फिर चिंता शुरू हो जाती है, जो कि 27, 28, 30 साल की अवस्था आते आते प्रबल चिंता में भी तब्दील हो जाती है।
हर दिन 10 में से 3-4 केस इस प्रकार के आते हैं जिसमें अवस्था 30 प्लस हो रही है और अभी तक विवाह नहीं हुआ है। लड़की भी चूंकि अब आजकल स्वावलंबी हो जाती है तो वो भी उस लड़के में वो सब कुछ गुण दोष देखना दिखाना चाहती है, वो जिसके साथ बंधने जा रही है बुढ़ापे तक के लिए। तो हम स्वाभाविक भी है ये और इसको मैं जायज़ भी ठहराता हूँ। हम कुछ कपड़ा खरीदते हैं, बर्तन खरीदते हैं तो वो भी हम उसको ठोंक बजा के देख लेते हैं। खरीदने से तुलना मतलब जिसका हम उपभोग करने जा रहे हैं, जिस पर हम विश्वास करने जा रहे हैं। ऐसा मत सोचिएगा कि मैं किसी रिश्ते की तुलना में बर्तन और सामान से कर रहा हूँ। एक सिंपल सी बात कह रहा हूँ मैं कि हम छोटे समय के लिए प्रयोग में आने वाली चीज़ों को भी जांचते और परखते हैं। यहाँ तो जीवन भर की बात है, तो दोनों पक्षों को ये हक बनता है और हम इसको पूरी तरह से जायज़ ठहराते हैं कि जांच पड़ताल अनिवार्य है, जो कि प्रेम में नहीं संभव है। मैं थोड़ा विषय से हट रहा हूं, लेकिन आज सुयोग्य वर की बात चलेगी तो थोड़ा सा उस पर हम ब्रीफिंग कर दे रहे हैं। प्रेम के मामले में इसीलिए प्रेम को अंधा कहा गया क्योंकि प्रेम एक चीज पर टिक जाता है तो टिक ही जाता है। और आज की तारीख में सौंदर्य प्रधान प्रेम है, ना कि गुण प्रधान प्रेम है। ध्यान दीजिएगा, आज की तारीख में गाड़ी प्रधान प्रेम है, मोबाइल प्रधान प्रेम है, फिगर प्रधान प्रेम है, फिजिक प्रधान प्रेम है, गुण प्रधान प्रेम विस्मृत हो गया है, भाग ही गया है, कहीं बचा ही नहीं है। <laughs> अरे दादा रे दादा, बदल दूंगा मैं, सबको बदल दूंगा, सर से पांव तक बदलाव ले आऊंगा। ज्योतिष तो एक बहाना है, हमें तो आपको इंसान बनाना है, जिस पर भारतवर्ष को फक्र हो, जिस पर बच्चे बच्चे को फक्र हो। बदल दूंगा मैं, पूरी तरह बदल दूंगा, तभी ना पत्थर निकलवाते हैं। हम बस एक इंसान बन जाएं, एक मानव बन जाएं, तो हमें जिंदगी में किसी चीज की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इस पर भी मैं प्रकाश डालूंगा, ज़्यादा विषय से भटकूंगा नहीं, नहीं तो आप लोग फिर वही हमको सुनाने लगते हैं कि आचार्य जी आप फालतू की बातें ज़्यादा करते हैं। तो आज मनचाहा वर और मन के सकारात्मक सोच को प्रदर्शित करता हुआ समस्त कन्याओं के लिए एक विशेष प्रयोग है। जिस भी कन्या के विवाह में बाधा आ रही हो, शादी ना हो रही हो, इमीडिएट आप इस प्रयोग को फॉरवर्ड करिए, यह उपाय फॉरवर्ड करिए, आज की वीडियो फॉरवर्ड करिए और दिखा दीजिए आज आप अपने अंदर की मानवता और पहुंचा दीजिए 1 लाख व्यूज़ तक। थोड़ा सा उत्साह मेरा भी बढ़े।
कुछ नहीं करना है, बस इसको फॉरवर्ड करिए, क्योंकि जो उपाय हम बताएंगे वो उपाय आपको बारहों महीने में कभी भी करना है। उसके लिए किसी मुहूर्त आदि के बंधन की आवश्यकता नहीं है। लड़की स्वयं करे, ना करने पे माँ भी उसके बिहाफ पर कर सकती है, या माँ ना हो तो कोई भी कर सकता है, जो उसका वेस्ट विशर, जो उसका वेल विशर हो। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं आज के कार्यक्रम की और बताते हैं आज का पंचांग। ये रहा आपके सामने। बैसाख माह कृष्ण पक्ष दसवीं तिथि, चंद्रमा आज पूरे दिन मकर राशि में, नक्षत्र श्रवण रहेगा, योग आज का रहेगा साध्य। तदनुसार दिनांक 10 अप्रैल दिन मंगलवार, राहु काल दोपहर तीन बजे से चार बजकर तीस मिनट तक। इसमें नया और शुभ काम नहीं करना होता है, मत करिएगा, काम बिगड़ सकता है। और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर बारह बजे से एक बजकर तीस मिनट तक। कर लें जो करना है, हर एक काम आपके बन जाते हैं, सकारात्मक ऊर्जा प्रवाहित होने लगती है। बढ़ते आगे, पूरे दिन का हाल आप सब राशि वालों के लिए मेष से लेकर के मीन तक सबसे ऑथेंटिक जानकारी सिर्फ और सिर्फ एक ही चैनल पर, यही चैनल पर। तुलना करिएगा, कम से कम 20-25 लोगों को यूट्यूब पर देखिएगा, जहां दिल गवाही देगा वहां टिक जाइएगा। और वो जहां आप टिकेंगे वो मंच है AstroFriend Santosh Santoshi का मंच। ये मैं नहीं बोलता हूं, मेरा विश्वास बोलता है। मैं अहंकार नहीं, मेरा विश्वास। चलिए ग्रहों की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, और उसके बाद आप लोग का पूरे दिन का हाल। सूर्य बुध मीन राशि, शुक्र 18 डिग्री का मेष राशि, राहु 18 डिग्री का इस समय कर्क राशि में है, बृहस्पति तुला, मंगल और शनि धनु राशि में अभी भी सुशोभित हैं, चंद्र केतु मकरस्थ हैं, चंद्रमा जिससे श्रवण नक्षत्र में है, अपने नक्षत्र में। चंद्रमा की ही दशा में आज का सूर्योदय। तो लीजिए अब शुरुआत मेष वालों से करते हैं। आज मेष वालों के लिए उठा पटक भरा दिन कहा जा सकता है। कल की समस्याएं आज भी पीछा नहीं छोड़ रही हैं। आज पैतृक संपत्तियों के विवाद में पूरा दिन आप उलझे उलझे से नजर आएंगे। दिक्कतें बढ़ सकती हैं, परेशानियां मजबूर कर सकती हैं। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत सैंतालीस, फोर्टी सेवन। वृषभ राशि, आज परिवार में कुछ उठापटक हो सकता है। आज परिवार में, कुटुंब में थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है। आज किसी के बाहरी के हस्तक्षेप के कारण आपको थोड़ा परेशान होना पड़ सकता है। अपने आप पर फोकस करिएगा, अपने आप पर ध्यान दीजिएगा। आज वृषभ राशि वालों के साथ झगड़े लड़ाई की संभावनाएं बन रही हैं। यात्रा भी आपके लिए आज कुछ कष्टप्रद हो सकती है। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत इकसठ। मिथुन राशि, आज मिथुन राशि वालों के लिए दो विकल्पों का दिन है। आज हर जगह आपको प्रकृति ऑप्शन दे रही है, कैसे चुनेंगे आप? पल भर के लिए बंद आंख करके और एक बार को हमें याद कर लीजिएगा, सही उत्तर आपको अगले पल मिल जाएगा। क्योंकि जब एक दोस्त, शुभचिंतक दोस्त जो आपका भला चाहे, जब आपके साथ जुड़ता है तो बस जुड़ ही जाता है। दोस्ती से याद आया, आज रात का लाइव अद्भुत है। दोस्ती पर हम बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं। मिथुन राशि वालों के लिए पीला रंग शुभ, पचास प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, अचानक दिक्कतें बढ़ सकती हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या से आप जो बाहर निकले हैं वो आपके लिए बहुत कुछ सौगात देने वाला है। ये समस्या, ये परेशानी आपके ज़िंदगी के बहुत कुछ मायने और पैमाने तय कर देगी। आपके लिए अच्छा वक्त अब शुरू हो गया है। कदम बढ़ाइए, अपने लक्ष्य को आप अचीव कर सकते हैं और आप कुछ आज बड़ा करेंगे। कार्यक्षेत्र में आपका दबदबा रहेगा। मन में एक अलग तरह की खुशी आज पूरे दिन नाचती रहेगी। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, क्रोध की अधिकता आज परेशान कर सकती है। आज कहीं यात्रा में चोट चपेट की संभावना बन सकती है। संपत्ति में कुछ विवाद, डिस्प्यूट पैदा हो सकता है। भाई बहनों के बीच मनमुटाव की स्थिति बन रही है। स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान दें। हरा रंग शुभ, अड़तालीस प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। कन्या राशि, अचानक कुछ बढ़िया होने से आज का दिन आपका प्रसन्नता भरा हो सकता है। आज कोई बहुत पुराना मित्र आपसे मुलाकात कर सकता है। नई नौकरी की संभावनाएं बहुत प्रबल हैं। रुके धन की प्राप्ति संभव है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत छाछठ। तुला राशि, अद्भुत समय आपका शुरू हो चुका है। प्रसिद्धि आपके साथ जुड़ी रहेगी। धन आपके पास आता रहेगा। माता पिता का साथ और सहयोग भी आपके साथ बना रहेगा। चलता हुआ काम दौड़ने लग जाएगा। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। वृश्चिक राशि, अच्छा अच्छा फील करेंगे। अच्छे समय पर कुछ अच्छा होने से जाहिर सी बात है मन में अच्छापन आएगा ही। कला मनोरंजन से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बड़े निर्णयों का है, ले सकते हैं। मित्रों पर ब्लाइंड फेथ अवॉइड करिएगा। ऑरेंज कलर शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, रुका पैसा वापस आएगा। आज विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। नई नौकरी के लिए प्रयास आज कैंसिल कर दीजिएगा, कल जाइएगा। आज के दिन लंबी यात्रा भी आपको अवॉइड करना है। पीला रंग शुभ, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, व्यापारिक दृष्टिकोण से आज का दिन बहुत खास है। आज बड़े निर्णय आप ले सकते हैं। आज व्यापार के लिए विदेश जाने संबंधी भी निर्णय आपके स्वागत योग्य सिद्ध होंगे। हो सकता है कि पत्नी के साथ मनमुटाव की स्थिति आए या पत्नी पर आज आपको ज़्यादा ही शक कर ले जाए। ध्यान दीजिएगा, रिश्ते शक से खोखले हो जाते हैं और सदा के लिए टूट जाते हैं। रिश्ते बहुत कीमती होते हैं तो उन्हें एक बीमारी के वजह से खोने से बचना चाहिए। शक एक बीमारी ही तो है, और है क्या शक में? कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। हरा रंग शुभ, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, गुस्सा नहीं करिएगा आज। गुस्सा आए तो मुंह में पानी भर लीजिएगा, गुस्सा थूक दीजिएगा। फिर आज के दिन सही समय पर सही निर्णय आप ले ही लेंगे। बहुत बड़ा कुछ होने वाला है, उसका स्वागत करना चाहिए। कुंभ राशि वालों के लिए आज के दिन परिवार में समय देने की आवश्यकता है। अगर कुछ उपहार दे सकते हैं तो उपहार भी दे दीजिएगा, सही रहेगा। आज खोने से बचिएगा, बहुत सोच समझकर सही निर्णय लीजिएगा। बादामी रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन। मित्रों के साथ किसी समस्या से बाहर निकल आएंगे। रुके धन की प्राप्ति के संकेत बन रहे हैं। त्वचा संबंधी कुछ बीमारियां पैदा हो सकती हैं। मीन राशि के बच्चों का आज एक्स्ट्रा केयर करिएगा, चोट चपेट की संभावनाएं बन रही हैं। शैक्षणिक मामलों में किसी बुजुर्ग से सलाह लेना आज काम कर जाएगा। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत छाछठ। मनचाहे वर की प्राप्ति के ख्वाब को पूरा करने वाला आज का किचन पिटारा बेहद खास रहेगा। प्लीज आप इस वीडियोस को शेयर करिएगा। हो सकता है कि जो ज्योतिषी के पास नहीं पहुंच पा रही है कन्या, अविवाहित रह गई है, लेट हो रहा है, एक धक्का मिल जाए और उसकी शादी तय हो जाए। तो दबाकर इस वीडियो को आज का शेयर करिए। आप जितना कर सकते हैं सबको शेयर करिएगा। जिसके जिसके घर बेटियां हैं, जिसके जिसके घर शादी होने वाली है, उन सबको आज का ये वीडियो आप शेयर करिए और इतिहास रचिए। इस वीडियो को, आज के इस खास कार्यक्रम को मिलियंस तक पहुंचाना है। हम प्रॉमिस करते हैं कि आप एक लोगों को फॉरवर्ड करेंगे और उसका अगर ईश्वर ने चाहा आप माध्यम बन गए उसके शीघ्र विवाह में, अच्छे वर्ग की तलाश को पूर्ण कराने में, तो कुछ दुआएं तो आपको मिलेंगी, है ना। थोड़ा इंतजार करिएगा, पहले जान लेते हैं आज का भाग्याक्षर।
मेष टा, वृषभ का, मिथुन जा अक्षर, कर्क के लिए छा, सिंह के लिए सा अक्षर, कन्या के लिए खा, तुला के लिए फा अक्षर, वृश्चिक के लिए ता, धनु के लिए धा अक्षर, मकर के लिए छा, कुंभ के लिए डा अक्षर, मीन के लिए छोटी ई। लिखिए आप, चौकोर कागज लीजिए, सादे रंग, सादे विदाउट लाइंस वाला जो ब्लैंक शीट होता है। लाल रंग की इंक से इस पर अपने मून साइन के अकॉर्डिंग अपनी भाग्याक्षर को लिखिए। जिसको जिसका मून साइन चंद्र राशि नहीं पता है वो पुकारने के नाम से उसके पहले अक्षर से अपनी राशि फाइनल करके और फिर प्रोसीड करिए। Kindly avoid your sun sign, आप अपनी सूर्य राशि अवॉइड करिए। इंडियन एस्ट्रोलॉजी पूरी तरह से मून साइन पे बेस्ड होती है। सन साइन एक धोखा है भारतवर्ष के लिए, एक छलावा है भारतवर्ष के लिए। हम भावना प्रधान लोग होते हैं, हम चंद्रमा से चलते हैं, हमारे चंद्रमा से ही हमारे महादशा का निर्धारण होता है। Then what is the meaning of sun sign? Yes, सूर्य एक राशि में है, सूर्य के अध्ययन के लिए हम उस राशि को अध्ययन करेंगे। सुदर्शन चक्र में सूर्य लग्न होता है, बट वो प्रभावी राशि आपकी नहीं है, आपकी सोच की नहीं है। कर्म क्षेत्र के लिए, वर्क प्लेस के लिए सूर्य को लग्न बना करके अध्ययन करने पे चार छः दस प्रतिशत तक का रिजल्ट मिल सकता है, बट अगर हम ओवरऑल थॉरोली चेक करना चाहेंगे तो moon sign is our actual sign. Yes it is. तो कहा था मैं, हाँ, चंद्र राशि के अनुसार लिख करके अपने पास रखिए। चलिए जानते हैं आज की Success Key. एक बूंद सरसों का तेल सीधे पांव के अंगूठे में लगाकर टपकाकर फिर घर से प्रस्थान करिएगा, सब अच्छा होगा। परसेंटेज जो बताया था, कितना भी गया गुजरा क्यों ना हो, सब अच्छा होगा। भरोसा रखें, सच में हम हैं। बंद करिए आंख, दिखूंगा मैं, प्रैक्टिकली दिखूंगा, साइकोलॉजिकली नहीं। यस, मैं इतना डीपली इन्वॉल्व हूं आप लोगों के साथ कि मैं फील करवा सकता हूं यहीं बैठे बैठे अपने कार्यालय से ही, क्योंकि मैं बहुत डीपली इन्वॉल्व हूं। और ये डीपली इन्वॉल्वमेंट हमारा आप लोगों के साथ आज का नहीं है, ये रिश्ता जन्म जन्मांतर का है। हम तो किसी के अधूरे काम को पूरा कर रहे हैं संभवतः, हम निमित्त बना दिया प्रकृति ने हमको।
जिस तरह से एक अकस्मात घटनाएं घटती गई और हम यूट्यूब तक पहुंचे, ये प्लान्ड नहीं था, ये प्लान्ड नहीं था। प्लान्ड होता तो हम तो हमारे वीडियोस जब हम चैनल में आते थे 2008 से ही पढ़ रहे हैं, 2008 के भी वीडियोस मिल जाएंगे आपको यूट्यूब पे, बट मुझे मुझे पता ही नहीं था यूट्यूब जैसा भी कोई कुछ होता है। तो अभी मैं सितंबर अक्टूबर में समझा हूँ इसको। तो ये प्रकृति ने हमें आपको जोड़ा है, इसलिए सच की आंधी यहाँ से चलती है और यही एकमात्र ऐसी आंधी है जहां पर उड़ के कुछ मिलता है। सच की आंधी है। यस, ऐसे लोग जिनका आज जन्मदिन है, ऐसे लोगों के लिए अब हम बता देते हैं क्या उपाय करके पूरे वर्ष को अच्छा करना है और पूरा साल बीतेगा कैसे। आइए जानते हैं आपका Happy Birthday.
Happy birthday to you.
तो भैया दिनांक 10 अप्रैल को पैदा हुए लोगों को, आज पैदा हुए लोगों को बहुत बहुत सारी बधाइयाँ, शुभकामनाएं आपके जन्मदिवस की। परमात्मा आपको सदैव खुश रखे, प्रसन्न रखे, हंसाता रहे। आप स्वस्थ रहें, आप उत्तम विचार वाले बने, भारतवर्ष की आप सेवा करें, राष्ट्र का आप कल्याण करें, उन्नतशाली बने, आप माता पिता की सेवा करें, गुरुओं का आदर करें। ये हमारी धाती है, ये हमारी धरोहर है, हमारा भारतवर्ष इसके लिए जाना जाता है। तो हम वंशजों का कार्य यही है कि जो हम थे उस मूल को हम बना के रखें, है कि नहीं? किसका काम है ये? हम सबका ही तो काम है। तो उस मूल को सजोना है और उसको आगे प्रफुल्लित करना है, जिससे हम अमर हो सकें, क्योंकि काम बोलता है। <laughs> विद्यार्थीगण, विद्यार्थियों के लिए वर्ष थोड़ा सा चिंताजनक रहेगा। शिक्षा आपकी रुक सकती है, शिक्षा प्रभावित हो सकती है, निर्णय गलत साबित हो सकते हैं। सावधान रहें, ध्यान दें और आगे बढ़ें। आगे बढ़ते हैं हम भी। अब व्यापारिक दृष्टिकोण से समय आपका बिल्कुल ठीक है। आपके व्यापारिक निर्णय आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। जो रुकावटें थी आपके व्यापार में वो दूर हो जाएंगी। आर्थिक रूप से अगर आपको पैसे की आवश्यकता थी तो वो भी आपको मिल जाएगा।
नौकरी में भी प्रमोशन की संभावनाएं हैं। यद्यपि स्थानांतरण आपके मन के अनुकूल नहीं होगा, लेकिन प्रमोशन तो हो जाएगा अगर आप 10 अप्रैल को पैदा हुए हैं। शादीशुदा जीवन में किसी अन्य के प्रवेश के कारण थोड़ा सा दिक्कत होगी, 4-5 महीने समस्या झेल लीजिएगा, शक से बचने का प्रयास करिएगा, कदम आगे बढ़ा दीजिएगा। प्रेम संबंधों के मामले में थोड़ी सी समस्या है यहाँ पर, और ये समस्या आप दोनों का पैदा किया हुआ है। बीमारी की स्थिति डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर, इन दोनों के ऊपर आके रुक जाती है। इन दो खास बीमारियों से अगर कोई वर्ग जूझ रहा है 60 प्लस की एज का, तो सावधान होना है, कष्ट बढ़ सकता है। ध्यान दीजिएगा, कष्ट बहुत बढ़ सकता है। उपाय अब हम बता देते हैं करना क्या होगा। दो पीपल का पौधा किसी सार्वजनिक जगह पर, पब्लिक प्लेस पर लगाकर 3 लोगों को लड्डू उपहार स्वरूप दीजिएगा आज के दिन। बस। ऐसे लोग जिनकी आज शादी की सालगिरह है, ऐसे लोगों को अब हम बता देते हैं कि आपकी शादी की सालगिरह है, मुबारक हो और प्यार ताज़ा रहे। क्या उपाय करना है आपकी स्क्रीन पर गाय को काले तिल का दान करना है, किसी गौशाला में कर दीजिएगा, और किसी कन्या के विवाह में मदद करना है। बस इतना सा करिए, आपके शादीशुदा जीवन में पूरी तरह से एक स्थिरता आएगी, एक शुभता बनी रहेगी। मनचाहा वर कैसे पाएं, लड़कियों के लिए एक ऐसा प्रयोग जो आपके विवाह में, मतलब अगर शादी का योग है कुंडली में तो समझिए कि शादी तय। नोट करिए आपकी स्क्रीन पर किचन पिटारा। किशमिश का प्रयोग आज हम यही बताएंगे, किशमिश का प्रयोग करके कैसे आप अपने विवाह के ख्वाब को मन चाहे वर के साथ पूर्ण कर सकती हैं। माँ कर सकती है, बेटी कर सकती है। आपकी स्क्रीन पर देख लीजिए आप। 7 किशमिश के दाने लीजिए, सबको हल्दी में रंग लीजिए, रंग कर एक कटोरी में रखिए और कुछ चने की दाल के दाने डाल दीजिए, 7-8 दाना उसमें डाल दीजिए। और केले की परिक्रमा करते हुए, केले के पौधे की परिक्रमा करते हुए, चाहे मंदिर जाके करिए, चाहे घर में केले का पौधा लगा लीजिए, वहाँ पर नीचे रख दीजिए। बिना कुछ खाए प्रातःकाल स्नान के बाद यह प्रयोग करना है। 11 दिन लगातार कर लीजिए और उसके बाद एवरी मंडे करिए। 11 दिन लगातार, उसके बाद एवरी मंडे शुद्धि अवस्था में।
बोलना जपना अपना कुछ नहीं है। बहुत हो तो सामग्री को रखने के बाद केले के पौधे के नीचे एक दिया जला दीजिएगा, वैसे बंधन नहीं है, जितना स्क्रीन पर है बस वही फाइनल मानिए। ग्यारह दिन लगातार और उसके बाद एवरी मंडे करिए। कब तक? जब तक शादी ना हो जाए तब तक। शुक्रिया, धन्यवाद, मेहरबानी हमें इतना कीमती समय देने के लिए, हमारे ही माध्यम से सही लेकिन अपने जीवन को सही दिशा देने के लिए, बड़ों का आशीर्वाद पाने के लिए और इस वीडियो को साझा करने के लिए, शेयर करने के लिए पहले ही हम आपको थैंक्स कहना चाहते हैं। बेटियां सुखी रहें, इसके लिए हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। अभी आप हमसे मिल सकते हैं पंद्रह तारीख तक दिल्ली में, गाज़ियाबाद, नंबर दिनेश जी वाला चल रहा है। और इसके बाद चंडीगढ़ हमारे साथ मिलिए आप, तीन दिन अब की बार आ रहे हैं, अपॉइंटमेंट धुआंधार चल रहा है चंडीगढ़ का। और फिर उसके ठीक बाद सात और आठ तारीख लखनऊ और उसके बाद कलकत्ता। इन सब जगहों की टिकट्स हो चुकी हैं, तो आप बाकी चिंता एकदम ना करिए। जो डेट्स हैं अब ये फाइनल है, अब ये चेंज नहीं होंगी। रायपुर और रांची वालों के लिए थोड़ी सी असुविधा हुई है, वहाँ की डेट अभी रिसेंटली चेंज किया है मैंने, जिसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। इस चैनल को इतिहास रचने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि यहाँ सच की आंधी चलती है। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।